Anonymous School में आपका स्वागत है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि ये Nano क्या है। हाँ दोस्तों, आपको अजीब लग रहा होगा, पर आप जब वीडियो देखेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा। तो हम पूरा इंस्टॉलेशन प्रोसेस देखेंगे, क्या है वो भी देखेंगे और कैसे यूज़ करना है वो भी देखेंगे इसी पूरा वीडियो में। तो इसलिए पूरा वीडियो देखिए। और दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो आप देख सकते हो दोस्तों इस प्ले को आपको सेव कर लेना है, क्योंकि जो भी आने वाली वीडियोस है, आने वाली वीडियोज़ हमारे Ethical Hacking with Android course के, तो यहीं पर आएगी। तो अब तक आप देख सकते हो एटीन मतलब वीडियोस हो चुके हैं, मतलब पार्ट हो चुके हैं इस कोर्स के। तो हमने पूरा बेसिक कवर कर लिया है और ये लास्ट बेसिक का पार्ट है, मतलब जो termux का ट्यूटोरियल्स की सीरीज हमारी चल रही थी। ओके, तो ये लास्ट पार्ट है। अगले पार्ट से मतलब अगला भी एक दो पार्ट्स आएंगे और उसके बाद हम termux के जो भी ट्रिक्स है और जो भी मतलब छोटे मोटे फन फन के पार्ट्स हैं वो कवर करेंगे, क्योंकि वो भी आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि हम पूरा termux से लर्न करने वाले, तो आपको एक एक बात आनी चाहिए। तो चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मैं मेरे ब्लॉग पर आ चुका हूँ। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Nano क्या है और कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे यूज़ करना है। तो उससे पहले आपको बता देता हूँ कि हमारा जो ट्यूटोरियल है termux का वो बेसिक कवर हो चुका है, जिन्हें जैसे मैंने आपको पहले भी बताया अभी। ओके, आप पूरा बताता हूँ। ओके, तो ये मुझे लगता है लास्ट पार्ट होगा और नहीं तो एक दो पार्ट आएंगे इसके जो बेसिक के, जो termux का ट्यूटोरियल बेसिक termux लर्निंग का, क्योंकि हमने बेसिक बहुत कवर कर लिया है। अब जो हम सीखना चाहते हैं वो स्टार्ट होना चाहिए, जो हैकिंग है हमारी। और अब इस इस पार्ट के बाद हमें हम कुछ termux के ट्रिक्स के पार्ट स्टार्ट करेंगे, कुछ फन के पार्ट है वो भी आपको मालूम होने चाहिए, इसलिए ओके पूरा देखेंगे, जो भी मतलब छोटे छोटे पार्ट्स लेकर सब कुछ देखेंगे, फिर हैकिंग स्टार्ट करेंगे। ओके, जो मतलब अभी हमने सारा termux लर्न नहीं किया है। ओके, जो बेसिक था वो लर्न कर लिया है और जो कुछ बाकी वो हम जब हैकिंग के पार्ट स्टार्ट करेंगे वहाँ पर लर्न करेंगे, क्योंकि जो भी पार्ट बाकी वो उसी पार्ट में आने वाला है और मैं वो वही स्टार्ट वही शुरू करने वाला हूँ। तो अभी मतलब कुछ पार्ट्स आएंगे उसके बाद वो स्टार्ट हो जाएगा, मतलब बड़ी जल्दी से ही आने वाला है, थोड़ी देर लगेगी। अभी ये मुझे लगता है लास्ट और नहीं तो एक दो वीडियोस आएंगे इसके बेसिक के, क्योंकि पूरा बेसिक ही आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि हमें बहुत बार लगेगा। अगर ये नहीं मालूम होगा तो हम डायरेक्टली जाके क्या करेंगे, ओके, क्योंकि आपको कुछ समझ में ही नहीं आएगा। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि मेरे जो पिछली वीडियोस वो भी देख लेना, और ज़्यादातर वो बेसिक कमांड का वीडियोस वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप termux और क्लीननेस यूज़ करते हो तो कमांड्स तो ज़रूरी है। ओके, कमांड्स के बिना कुछ भी नहीं है यहाँ पर। ओके, तो वो देख लेना प्लीज़। तो चलो इससे स्टार्ट करते हैं। तो Nano क्या है वो जान लेते हैं। आपको अच्छा मतलब थोड़ा अजीब लगा होगा Nano का नाम सुन के, Nano बड़ा अजीब नाम है, तो पर ये जो टूल है एक प्रकार का टूल है, बहुत बड़ा काम का टूल है। ओके, what is nano, तो यहाँ पर मैंने पूरा लिखा है कैसे इंस्टॉल करना है। अगर आप ओनली ये ब्लॉग भी रीड करेंगे तो आपको समझ जाए समझ समझ जाओगे आप कि कैसे क्या करना है। ओके, तो फिर भी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर क्या है Nano, और सब कुछ मैं पूरा प्रैक्टिकली बताता हूँ, पर आपको वीडियो भी देखना है। तो Nano क्या है, तो Nano एक टेक्स्ट एडिटर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ, Nano एक टेक्स्ट एडिटर है। जिस तरह हमारा डब्ल्यू पी एस ऑफिस और वर्ड होता है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का, ओके, उस तरह या नोट पैड कर सकते हो। तो उस तरह जो एंड्रॉयड के भी बहुत छोटे छोटे आते हैं टेक्स्ट एडिटर होते हैं, जहाँ पर हम पी डी एफ्स को व्यू कर सकते हैं, जो भी डॉक फाइल होती है उनको व्यू कर सकते हैं। और कुछ टेक्स्ट फाइल्स होती है, मतलब टेक्स्ट की फाइल्स होती है छोटी मोटी, उनको हम यूज़ कर सकते हैं, मतलब देख सकते हैं कि उनके अंदर क्या लिखा हुआ है। तो इस तरह ये एक टेक्स्ट एडिटर है, टेक्स्ट एडिटर है, उसका नाम है Nano. मतलब हम उसमें टेक्स्ट को जो लिखा हुआ होता है उसको एडिट भी कर सकते हैं और ओपन भी कर सकते हैं, या हम न्यू फाइल भी बना सकते हैं। तो इसका यूज़ ऐसा है, पर ये नॉर्मल नहीं है। मतलब जैसे आप एंड्रॉइड में छोटे मोटे एडिटर डाउनलोड करते हो प्ले स्टोर से एक दो एम बी के, मतलब ये छोटा ही है पर वो नॉर्मल होते हैं, वो बहुत बड़ी फाइल ओपन नहीं कर पाते। तो इसका यूज़ बहुत बड़ा है, मतलब इसका यूज़ हम ज़्यादातर किसके लिए करते हैं कि वर्ड लिस्ट बनाने के लिए। आपको मालूम होगा, अगर नहीं मालूम है तो बताता हूँ, जो पासवर्ड की लिस्ट होती है उनको बनाने में हम यूज़ करते हैं। तो क्या होता है, कभी कभी पासवर्ड की लिस्ट बहुत बड़ी बड़ी होती है, मतलब आप, आप सोच नहीं सकते इतनी बड़ी कि वन मिलियन टू मिलियन या मतलब इतनी बड़ी, और उससे नीचे मतलब one lakh two lakh one crore, okay, इतनी बड़ी भी कभी कभी होती है। मतलब हम ज़्यादातर बनाते नहीं, हम डायरेक्टली डाउनलोड कर लेते हैं इंटरनेट से, ओके, क्योंकि इंटरनेट पर बहुत सारे अवेलेबल। पर वो जो हम जब उसको डाउनलोड करते हैं तो वो अगर हम नॉर्मल टेक्स्ट एडिटर जो एंड्रॉयड ऐप्स आते हैं उनसे ओपन करें तो वो हैंग हो जाता है। अगर आप मतलब बड़े, अगर आप माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस से भी उसको ओपन करेंगे और आपकी रैम कम हो तो वो भी हैंग हो जाएगा, मतलब थोड़ी देर चलता रहेगा पर आगे हैंग हो जाएगा, क्योंकि वन मिलियन आप समझ सकते हो कितना बड़ा होता है, उसमें कितनी लाइंस होगी, वन मिलियन लाइंस होंगे, तो वो बहुत बड़ा हो जाता है। पर अगर आप उसको Nano से ओपन करेंगे तो अगर आपके पास कम रैम है, कम छोटा सा एंड्रॉयड मोबाइल, अगर हम termux में भी इसको ओपन करें तो वो बहुत आसानी से ओपन होगा। मतलब अगर ज़्यादा बड़ी फाइल है तो थोड़ा बड़ा हैंग होगा, पर ज़्यादा नहीं, ओपन तो हो जाएगी। कहीं नहीं, अगर आप लिनक्स यूज़ करते हो तो बहुत आसानी से उसमें ओपन हो जाएगा। तो इसलिए हम इसका यूज़ करते हैं। और इसके बहुत सारे यूजेस है, क्योंकि all in one text editor है, इसमें आप सब कुछ ओपन कर सकते हो, कुछ भी ओपन कर सकते हो, कुछ भी जो भी किसी भी तरह की फाइल है उसको एडिट करके फिर से क्लोज कर सकते हो। जिस तरह हम एंड्रॉयड मोबाइल में बहुत सारे टेक्स्ट एडिटर यूज़ करते हैं, जैसे एच टी एम एल के लिए स्पेशल यूज़ करते हैं, अगर आपको सी प्रोग्रामिंग करते हो तो उसके लिए स्पेशल, पाइथन प्रोग्रामिंग करने के लिए हो तो उसके लिए स्पेशल, जावा के लिए स्पेशल, और अगर आपको सिंपल डॉक फाइल मतलब ओनली टेक्स्ट फाइल लिखनी हो तो उसके लिए स्पेशल करते हैं, और ओपन करने के लिए स्पेशल। तो यहाँ पर एक ऑल इन वन है, इसमें हम सारे के सारे प्रोग्राम्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, सब कुछ ओपन कर सकते हैं। तो आगे आपको पता चल जाएगा जब हम Nano का मतलब इस्तेमाल करेंगे आगे हैकिंग में, ओके। तो, तो इसका यूजेस देखते हैं थोड़ा शॉर्ट में, वीडियो बड़ा नहीं होना चाहिए। तो to make a huge password password list, तो बड़ी बड़ी पासवर्ड लिस्ट बनाने में और ज़्यादातर यूज़ हम इसको ओपन करने में करते हैं करते हैं वर्ड लिस्ट को ओपन करने में, जो बड़ी बड़ी वर्ड लिस्ट होते हैं उनको ओपन करने में। और आप देखते हैं यहाँ पर H T M L file, P H P file, Python file, text file, document file, Perl एक लैंग्वेज है, रूबी एक लैंग्वेज है, मतलब ये सब कुछ लैंग्वेज है, उनकी फाइल ओपन करने में, एडिट करने में हम इसका यूज़ करते हैं। और तो इससे हम प्रोग्राम लिख सकते हैं इसमें, ओके। बहुत अच्छा जब आप प्रोग्राम लिखेंगे ना इसमें बहुत मतलब जिस तरह आप बड़े बड़े आईडी यूज़ करते हैं, आईडी मतलब ए, एक प्रोग्राम एडिटर होता है, उसको क्या कहते हैं, मुझे अब याद नहीं आ रहा है उसका फुल फॉर्म, ओके, आपको बताऊंगा। तो वहाँ पर जैसे आपको कलर्स के शेडिंग देखने को मिलते हैं उससे बहुत अच्छा लगता है, तो वही शेडिंग भी आपको यहाँ पर मिलेंगे Nano में, बहुत अच्छी तरह दिखता है। ओके, तो हम सभी लैंग्वेज के प्रोग्राम्स यहाँ पर लिख सकते हैं और सेव कर सकते हैं और उसकी फाइल बना सकते हैं। और दोस्तों termux तो आपको मालूम है, termux में सारे मतलब जितने भी यहाँ पर लैंग्वेज है सभी लैंग्वेज हम termux में रन कर सकते हैं, या सी सकते, Python, Perl, Java, Ruby, okay, जितने भी लैंग्वेजेस हैं हम termux में आसानी से रन कर सकते हैं। तो एंड्रॉइड से भी आप कर सकते हो इस टेक्स्ट एडिटर का यूज़ करके। आगे हमारे जो वो भी आने वाली है, मतलब, वो भी टॉपिक आने वाले है, कैसे रन करें हम जो भी सी, पाइथन जो भी लैंग्वेजेस है वो कैसे रन करें termux में, आप वहाँ समझ जाओगे। तो और इसका बड़ा यूज वो है to make a simple bot. तो आपको मालूम होगा कि termux कमांड से चलता है और आपको मालूम है कि एक बार एक ही कमांड लेता है, और अगर आप खुद से शॉर्टकट यूज़ करें तो आप दो तीन कमांड यूज़ कर सकते हैं। पर आप ऐसे नहीं कर सकते कि लगातार बहुत सारे कमांड डालेंगे और वो चलने मतलब चलने लगेगा, पर ऐसे नहीं कर सकते। तो आप बॉट बना सकते हैं termux में Nano का यूज़ करके, बाहर वहाँ पर आप सारे के सारे कमांड डालकर डायरेक्टली रन कर सकते हो, तो आपका काम बहुत मतलब आसान हो जाता है, वो ऑटोमेटिकली रन हो जाता है। ओके, तो वो हम देखेंगे, अभी आपको कुछ समझ में नहीं आया होगा। ओके, तो चलो जाने देते हैं और इसको इंस्टॉल कैसे करना है वो देखते हैं। तो दोस्तों Nano क्या होता है कि कभी कभी जो भी न्यू वर्जन आए termux के और काली लिनक्स के, उसमें पहले से ही इंस्टॉल आता है, पर अगर आपका ओल्ड वर्जन है तो नो टेंशन, अभी बताता हूँ आपको कैसे इंस्टॉल करना है। यहाँ पर सब कुछ दिया है, कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे यूज़ करना है, ये आपको रीड कर लेना है। मैं आपको जा, अब जाता हूँ termux में और आपको दिखाता हूँ प्रैक्टिकली कि कैसे इसको यूज़ करना है। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं termux में, आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक मिनट में वीडियो वीडियो पॉज करता हूँ। ये जो कीबोर्ड है मेरा, इसको मैं शॉर्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर शॉर्ट नहीं हो रहा है, ओके, मुझे ऐसे ही वीडियो बनना पड़ेगा। ओके, आपको तकलीफ आ रही होगी थोड़ी दिखने में, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको हॉरिजॉन्टल कर लेता हूँ जिससे आपको आसानी से दिख पाए। तो यहाँ पर मैं हॉरिजॉन्टल कर लेता हूँ इसको, यहाँ पर हॉरिजॉन्टल इसको कर लिया है। देखो हॉरिजॉन्टल में ये हो रहा है शॉर्ट पर, सॉरी वर्टिकल में हो रहा है शॉर्ट पर हॉरिजॉन्टल में नहीं हो रहा है। ओके, तो चलते हैं वर्टिकल पर भी काम करते हैं। तो यहाँ पर हमने termux को ओपन कर लिया है और अब देखते हैं स्टेप बाय स्टेप कैसे इंस्टॉल करना है। इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ क्योंकि अब मेरा वर्टिकल है तो आपको दिखने में प्रॉब्लम होगी। ओके, तो सबसे पहले आपको एपीटी अपडेट और अपडेट करना है जिससे termux अपडेट हो जाए। जो मैंने बताया था सबसे पहले हमें कमांड देनी पड़ती है अब termux को अपडेट और अपग्रेड करने के लिए। तो चलो ट्राई करते हैं एपीटी, क्योंकि इंस्टॉलेशन में कोई दिक्कत ना आए, क्योंकि बहुत बार दिक्कत आ जाती है अपडेट के प्रॉब्लम में। यू पी अरे ये अपडेट, ओके एंटर। तो ये स्टोरी सो थोड़ी देर में अपडेट हो जाएगा। मैंने अभी ही अपडेट किया है तो मुझे नहीं लगता कोई अपडेट देखो नहीं आया है कोई अपडेट, तो इसको भी क्लियर कर लेता हूँ। ओके, अब अगली कमांड डालते हैं एपीटी अपग्रेड। तो ये जो सारे के सारे कमांड्स है वो आपको मेरे ब्लॉग पर मिल जाएंगे, वहाँ से डायरेक्टली कॉपी करके पेस्ट कर लेना। देखो अपग्रेड आए है फोर एटी एट के बी का है। ओके, तो इसलिए हर बार कर लेना अपग्रेड कभी कोई इंस्टॉलेशन से पैसे इंस्टॉलेशन से पहले। तो ये भी हो चुका है अपग्रेड। तो अब असली शुरुआत करते हैं, Nano को इंस्टॉल करते हैं। तो Nano को इंस्टॉल करने के लिए आपको आपने देखा होगा ब्लॉग पर मेरे एक कमांड देनी पड़ेगी। यहाँ पर ट्राई करना है आपको A P T install nano, same command है। यहाँ पर ए पी टी हो गया इंस्टॉल, और उसके बाद देना है हमारे कमांड का टूल का नाम। यहाँ पर शॉर्ट कीबोर्ड से बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। ओके, देखो ये मेरे पास आ, मेरा न्यू वर्जन होने के कारण पहले से ही इंस्टॉल आ चुका है, मैंने इंस्टॉल नहीं किया था, पहले से इंस्टॉल आया है। तो इस तरह अगर आपके पास पहले से इंस्टॉल आता है तो बहुत अच्छा है, नहीं आता है तो इस कमांड से आप इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। लिनक्स में भी यही कमांड देनी, पर लिनक्स में भी पहले से ही आता है तो टेंशन नहीं लेना। ओके, तो यहाँ पर मैं इसको क्लियर कर लेता हूँ और अब देखते हैं कि Nano को कैसे यूज़ करना है, तो फटाफट से देखते हैं। तो Nano का यूज़ करने के लिए हमें यहाँ पर कमांड डालनी पड़ेगी Nano. ओके, यही कमांड डालनी, उसके बाद यहाँ पर एंटर करना है। ओके, उसका टर्मिनल ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं पहले बता दूँ कि Nano को यूज़ करने के दो तरीके, पहला तो अगर आपको कोई फाइल बनानी हो तो, और दूसरा किसी फाइल को ओपन करने के लिए। तो यह था पहला तरीका जो कि अगर आपको फाइल बनानी हो तो। ओके, तो यहाँ पर आप आ चुका है, यहाँ पर देख सकते हैं आप एक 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 टेक्स्ट एडिटर आ चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं। ये देखो G N U nano five point five का इसका वर्जन है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको मुझे थोड़ा जूम आउट करना पड़ेगा। ओके, यहाँ पर देख सकते हैं हेल्प का ऑप्शन है, एग्जिट का ऑप्शन है। तो ये जो एरो का साइन है ना, मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो इसको कंट्रोल कहते हैं, ये ऐसा साइन। ओके, तो यहाँ पर जो भी जी के पहले जो साइन है, एक्स के पहले जो साइन है, यहाँ पर ओ के पहले, यहाँ पर आर के पहले, यहाँ पर डब्ल्यू के पहले जो साइन है उसको कंट्रोल कहते हैं। मतलब वो कंट्रोल का शॉर्ट फॉर्म है, आपको कंट्रोल दबाना है। ओके, तो हेल्प के लिए लगे दबाना है आपको कंट्रोल जी, जिस तरह इस तरह कंट्रोल जी, सॉरी मैंने कंट्रोल नहीं दबाया, कंट्रोल जी। ओके, ये काम नहीं कर रहा है, मालूम नहीं क्यों। कंट्रोल जी, ओके ओके मैंने कैपिटल जी डाला था इसलिए काम नहीं कर रहा था। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारी हेल्प आ चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत सारे मतलब यहाँ पर एफ वन डिस्प्ले आप रीड कर सकते हैं। मैं आपको इतना नहीं बताऊंगा, मैं आपको सिर्फ बताऊंगा कि ये क्या है और कैसे यूज़ करना है। अगला काम आपका है कि आप इसको किस तरह यूज़ करते हैं। यहाँ पर बहुत सारे शॉर्टकट्स हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लोज के लिए हमें दबाना है कंट्रोल एक्स। ओके, यहाँ पर जो कैपिटल दिखाई गया वो मतलब यूज़ कैपिटल में नहीं करने, हमें स्मॉल लेटर में यूज़ करने। ओके, मैं इसको क्लोज कर ले कर लेता हूँ। कंट्रोल, ओके कंट्रोल, ये देखो यहाँ पर कंट्रोल का बटन है, इसको दबाना है आपको, ये कंट्रोल सी। ओके, हो चुका है क्लोज। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन रीड कर, कर सकते हैं। राइट आउट के लिए कंट्रोल ओ, मैं सारे नहीं करूँ करके दिखाऊंगा, मैं सिर्फ आपको कैसे सेव करना है वो बताऊंगा। बहुत ईजी ऑप्शन है। कंट्रोल आर रीड फाइल्स के लिए, कंट्रोल डब्ल्यू वेयर इज मतलब किसी वर्ड को आपको फाइंड करने के लिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बेहतरीन आपको टेक्स्ट एडिट के ऑप्शन देखने को मिलते हैं। कंट्रोल स्लैश, इससे आप रिप्लेस कर सकते हो किसी भी वर्ड को। कंट्रोल के से कट कर सकते हो, कंट्रोल यू से पेस्ट कर सकते हो। तो और भी ऑप्शन है, आप जैसे जूम आउट करेंगे तो ये आपको दिखेंगे, यहाँ पर आपको दिखेंगे एग्जीक्यूट जस्टिफाई का भी ऑप्शन है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं इतना ही दिखा पाऊंगा क्योंकि ज़्यादा जूम आउट करूँगा तो आपको दिखेगा नहीं। देखो बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं यहाँ पर, मैं फिर से जूम कर लेता हूँ, आपको देख लेना है। आप जब इसको ट्राई करेंगे, मैं इतना नहीं बताऊंगा आपको क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो ये था कुछ मतलब Nano, इसमें कुछ भी सेव करना है तो आप टाइप कर सकते हैं। देखो इस तरह कुछ भी टाइप कर सकते हैं, प्रोग्राम्स हो कुछ भी हो, कुछ भी टाइप कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर आपको माउस ऐसे इस तरह यूज़ कर सकते हो, पर माउस यहाँ उधर किधर भी नहीं चलता, एक ही लाइन में चलता है, तो आपको एरो का यूज़ करना पड़ता है। तो मैंने आपको हैकर्स कीबोर्ड बताया है, उसमें एरो कीज़ आपको मिलती है, तो आपको यहाँ पर हैकर्स कीबोर्ड यूज़ करना पड़ेगा।
एरो कीज़ के लिए। यहाँ पर आपको termux में देख सकते हैं, यहाँ पर आपको दो एरो कीज़ मिलते हैं, एक अप एंड एक डाउन। उससे आप अप डाउन कर सकते हैं पर वर्ड चेंज नहीं कर सकते, मतलब लेफ्ट राइट। ओके, अब ये हो गया, मैंने कुछ टाइप कर दिया। तो आपको अगर इसको सेव करना है तो आपको डालना है कंट्रोल और उसके बाद एक्स। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये पूछ रहा है सेव मॉडिफाइड बफर, मतलब ये मॉडिफाइड फाइल को हमें सेव करनी है क्या, यस और नो। कंट्रोल सी से हम इसको कैंसिल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं यस करता हूँ, मुझे सेव करनी है, हाँ ओके। उसके बाद ये पूछेगा नाम दो, मतलब फाइल नेम टू राइट। तो यहाँ पर ये पूछेगा कि कुछ नाम दो इस फाइल को, तो यहाँ पर मैं कुछ भी नाम देता हूँ। अगर आपकी मतलब किसी प्रोग्राम की प्रोग्राम की फाइल हो तो आप उसको एक्सटेंशन दे सकते हो। मैं यहाँ पर कुछ भी एक्सटेंशन नहीं दूंगा क्योंकि आप देख सकते हैं कुछ भी काम की फाइल नहीं। और उसके बाद एंटर। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हैं हम एग्जिट हो चुके हैं वहाँ से। और यहाँ पर मैं एल एस करके दिखाता हूँ आपको, फाइल बन चुकी होगी। एल एस जी जे जी <laughs> ओके, ये फाइल बन चुकी है, इसको फिर से क्लियर कर लेता हूँ। और अब दूसरा वे है termux सॉरी Nano का कि वो है फाइल को कैसे ओपन करें, वो बहुत इजी है। यहाँ पर मैं मैंने अभी जो फाइल बनाई उसको ही मैं ओपन करता हूँ। तो आपको डालना है Nano और उसके बाद डालना है जी जे का क्या है, जी जे जी जी you. Okay, इसके बाद मैं एंटर करता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं फाइल ओपन हो चुकी है वेरी इजीली, बहुत इजी इसको यूज़ करना। तो मैं इसको फिर से सेव कर लेता हूँ। फिर से फिर से इसको सेव करने के लिए कंट्रोल एक्स हो गया सेव। इस बार नहीं पूछेगा क्योंकि आपने कुछ उसमें चेंज ही नहीं किया। तो अगर आपको चेंज कर दे तो वो फिर से आपको पूछेगा इसको सेव करना है, किस नाम से सेव करना है। ओके, तो ये था termux और वीडियो हो गया बहुत बड़ा। तो अब मिलते हैं अगले पार्ट में। तो चलो चलते।